नमस्कार सातियों सातियों राजस्तान पुलिस से एडिमिट कार्ड में जो एडिमिट कार्ड से एक लेटेस्ट अपडेट निकल कर सामने आ रही है और हो सकता उसका आपको मालूम भी हो अगर मालूम ना हो तो मैं आपको आपकी जानकारे के लिए यह चीज बताना चाहता क्योंकि जो पहले एडिमिट कार्ड थे उनके साथ में और अभी जो एडिमिट कार्ड है उनके साथ में जो एक सप्लिमेंटरी फॉर्म है वो आ रहा तो सप्लिमेंटरी फॉर्म का क्या है बहुत से लड़के तो इसे यूसफुल समझ नहीं रहे कि पता नहीं यह जरूरी ह या नहीं है लेकिन उसमें लिखा हुआ कि परिक्सारती से जरूर भरे और इसमें कोविड से समंदी दिशाने देश दिये गए हैं और दोस्तों यह अगर आप नहीं लेके जा रहे हो तो आपको एक्जम सेंटर में कहीं नहीं परिशानी का सामना करना पर सकता क्योंकि यह बेश्ट रहेगा और अगर आज नहीं निकला पाते हो तो यह कल तो फिर क्या है कि आपको भागादरी करने पड़ेगी आपको अपने एक्जम सेंटर तक पहुंचना होगा और दोस्तों यह सारी चीज़ें आपको संभाल कर रखनी है जो भी दिशाने दिश दिये गए हैं अगर आपको सेपरेट वीडियो चाहिए तो मैं भी साम तक आपको इसमें अवेलवल करवा दूँगा आपको कोई भी गलती ना करे उसके लिए मैं आपको साम को एक सेपरेट वीडियो अवेलवल करवा दूँगा दोस्तों और दोस्तों मैं आपको बताना चाता हूँ कि एक्जाम में बहुत ही ज़्याद आपको सावधानी बरतनी जरूरी है और देखते हैं वो कौन सा फॉर्म है जिसके लिए मैं आपको बताना चाह रहा हूँ एड्मिट काड आए तो एड्मिट काड के बाद में यह वाला है आपको एक फॉर्म दिया जाएगा लास्ट में एड्मिट काड जहां पर अपर अड्मिट काड निकल वहोगी है वही से यह फॉर्म निकल दाएगा तो इसमें है COVID-19 से संबंधी जो जानकारी देगे आपको न इंपोर्टेंट है तो इन तीनों में से अगर आपको कोई तकलीफ है तो उसका वेवरन आपको नीचे देना है सबसे पहले आपको इसमें पूचा गया है कि आपको खांसी बुखार या सांस लेमने में कोई तकलीफ है एक आपको पुछा गया है कि आपको यहां पर विकत तीन सफ्था में कोविड पॉजिटिव आप है तो वह भी आपको विवरोने देना है और लास्ट में यहां पर पुछा गया है कि मुझे वर्तमान में सेनिटाइजर आइसोलेशन की सलाह है लागूर नहीं है तो यह तीन formal normal सी बाते हैं तो यह आपको याद रखना भी जरूरी है क्योंकि इन चीज़ों आप जैसे एड्मिर कार्ड ले गए और यह नहीं लेके गए तो आपको परिशानी का सामना करना पड़ सकता दोस्तों मैं आपको separate वीडियो आज सामको रोकने थैंक्यो दोस्तों